कन्हैया कुमार की गिरफ्तारी हो सकती है, तलवार लटक रही है और क्या वाकई कन्हैया कुमार अब बीजेपी और आरएसएस के टारगेट पर आने वाले हैं? नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news. स्वागत है आप सभी का आज के इस प्रोग्राम में। और प्रोग्राम की शुरुआत इस वक्त कन्हैया कुमार से। जी हाँ, जोशीले नेता, युवा नेता कन्हैया कुमार, उन्हें कांग्रेस में आए ज्यादा वक्त नहीं हुआ है, लेकिन कांग्रेस में आकर लगातार जिस तरह से एक के बाद एक कई मुद्दों को उठाते चले जा रहे हैं, बीजेपी और आरएसएस से सवाल किए जा रहे हैं, कहीं ऐसा ना हो कि सवाल का जवाब भारी पड़ जाए, क्योंकि बीजेपी इस वक्त अपने साथ अपनी टीम लेकर चल रही है। वो टीम कोई और नहीं है बल्कि सीबीआई है, एनसीबी है और तमाम तरह से हम देख रहे हैं कि ईडी का शिकंजा भी कस रहा है। तो क्या गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है कन्हैया कुमार पर, और क्या सच्चाई के साथ उतरना, देश के मुद्दों से जुड़े मामलों पर सवाल पूछना कन्हैया कुमार की गलती है? इसी मुद्दे पर आज हम बात करेंगे। हमारे खास सहयोगी मौजूद हैं अबरार, और अबरार बहुत बहुत स्वागत है आपका इस हमारे प्रोग्राम में। अबरार, सबसे पहला सवाल जो है कि आज लोकतंत्र को लेकर मैं बात करना चाहूंगा, वाकई लोकतंत्र खतरे में है? आज सवाल हम नहीं कर सकते सरकार से, आज हम सरकार से आ, अपनी बात नहीं रख सकते या पूछने का अधिकार ही नहीं रह गया है 2014 के बाद जब से मोदी सरकार आई है।
बिल्कुल, लगातार आप देखिए कि जिस तरीके से तमाम विपक्षी नेताओं पर एक तरीके से सीबीआई और ईडी का इस्तेमाल कर उनको चुप रहने की हिदायत दी जा रही है, तो इससे स्पष्ट तरीके से आप ये समझ सकते हैं लगातार शिवसेना पर जिस तरीके से संजय राउत की गिरफ्तारी हुई है भूमि चौल विवाद में, और उसके बाद आप देखिए कि बिहार की अगर आप बात करें तो बिहार में जब वहाँ पर फ्लोर टेस्ट हो रहा था, नीतीश कुमार, तेजस्वी यादव अपना बहुमत साबित कर रहे थे, ठीक उसी समय आरजेडी के कई नेताओं के घर पर सीबीआई की छापेमारी होती है। तो ये बात बिल्कुल सही है कि लगातार जो विपक्ष आरोप लगा रहा है उन आरोपों पे कहीं ना कहीं दम है और केंद्र की, की जो एजेंसियां हैं उनका गलत इस्तेमाल विपक्ष के नेताओं के खिलाफ किया जा रहा है।
विपक्ष के नेताओं के खिलाफ आज हम देख रहे हैं कि सरकारी एजेंसियां काम कर रही है, लेकिन सत्ता पक्ष पर क्यों नहीं बैठती सरकारी एजेंसियां? सत्ता पक्ष से सवाल जवाब क्यों नहीं होता? स्मृति ईरानी से कितनी बार पूछताछ कर चुकी है ईडी या फिर सीबीआई? ये एक सबसे बड़ा सवाल है। वापस अबरार के पास चलेंगे। अबरार, कन्हैया कुमार युवा नेता, जोशीला नेता, और ऐसे नेताओं की जरूरत आज है देश को, क्योंकि ऐसे नेता ही हैं जो मुद्दों को लगातार उठा रहे हैं, गुनाह कर रहे हैं भारत में इस तरह के मुद्दों को उठाकर, या 2014 के बाद से इस तरह के मुद्दों को उठाना वाकई नेताओं के लिए गुनाह हो गया, क्योंकि अब लोकतंत्र बचा नहीं है, सरकार राजतंत्र की व्यवस्था लाने की कोशिश कर रही है।
देखिए, कन्हैया कुमार की जहां तक राजनीति की बात की जाए तो छात्र नेता के तौर पर उभरे थे और लगातार देश के कई बड़े अहम मुद्दों पर वो बात करते नजर आते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि मोदी सरकार के विरोध में कई बार उन्होंने बयान दिए हैं और उसकी वजह से कई बार उन्हें जेल भी जाना पड़ा। ये सबको सभी लोग भली भांति जानते हैं। लेकिन बड़ी बात यह कि अब जिस तरीके से वो कांग्रेस पार्टी में सक्रिय राजनीति में वो आकर के अब बीजेपी के खिलाफ लड़ रहे हैं, तो आने वाले समय में हो सकता है कि वो कांग्रेस का एक बड़ा चेहरा भी साबित हो सकते हैं। दरअसल मोदी सरकार के खिलाफ उनके तमाम बयानों को अगर आप देखें तो उनकी तमाम नीतियों की वो निंदा करते हैं, जो नीति जनता के हित में नहीं है, जिन नीतियों से जनता का सीधे तौर पर सरोकार नहीं है। लेकिन अभी भी ये बात बिल्कुल सही आप कह रहे हैं कि लगातार जिस तरीके से 2014 के बाद राजनीति की जो परिस्थिति वो बदली है और कहीं ना कहीं विपक्ष के कई नेता ऐसे हैं जिन्होंने एक तरीके से समझौता कर लिया है, या फिर वो एनडीए के साथ चले गए हैं, या फिर वो किसी तरीके से आवाज़ नहीं उठा रहे हैं। लेकिन अभी भी कन्हैया कुमार जैसा युवा नेता अगर सरकार को घेर रहा है उनकी नीतियों की वजह से, तो ये बड़ी बात है और ऐसी स्थिति में सरकार के खिलाफ बोल पाना बड़ी हिम्मत की बात है।
अबरार, कुछ समय पहले हमने देखा था जिग्नेश मेवानी, जिनकी गुजरात में बहुत अच्छी पकड़ है, दलित नेता हैं वो, और उनकी गिरफ्तारी होती है और गिरफ्तारी के बाद हम देखते हैं काफ़ी महीनों तक जेल में रहना पड़ता है, पुलिस रिमांड पर भी जाते हैं। केवल गलती इस बात की थी कि कुछ सवाल सरकार से पूछ लिया और उसके बाद जो है सरकार ने सलाखों के पीछे उन्हें डाल दिया। तो जैसे कि हम युवा नेताओं को आज देख रहे हैं जो कुछ ही रह गए हैं और वो आज जो सवाल पूछ रहे हैं, जिनमें जिग्नेश मेवानी का जिक्र मैंने कर दिया है, जिस तरह वो सलाखों के पीछे रहकर आए हैं, क्या अब कन्हैया कुमार का नंबर लग रहा है? क्योंकि कन्हैया कुमार को एक बार jnu के टाइम पे बीजेपी ने अल्टीमेटम दे दिया था, लेकिन इस बार किसी को बख्शने के मूड में नहीं है, क्योंकि बीजेपी और आरएसएस पर जो सवाल दागेगा उसकी हालत संजय राउत जैसी हो जाएगी।
बिल्कुल, देखिए ये डर सभी नेताओं के बीच है, लेकिन कन्हैया कुमार को झुका पाना बीजेपी के लिए भी एक मील का पत्थर है, क्योंकि कन्हैया कुमार पहले से, पहले से इन तमाम परिस्थितियों से खुद को एक तरीके से जूझते हुए देखा है, कई बार वो जेल भी जा चुके हैं। तो ऐसे में अब सरकार का जो खौफ है उनके अंदर सब खत्म हो रहा है और बीजेपी उनके खिलाफ जो तमाम मुद्दे लगातार उठा रही थी, अगर आप 2014 के बाद से देखें, jnu में जो उस वक्त मुद्दा उठा था पाकिस्तान के समर्थन वाली जो बात आई थी निकल करके, उस पर अभी तक सरकार पूरी तरीके से सबूत जो है वो कोर्ट में, कोर्ट के समक्ष पेश नहीं कर पाई है। और यही वजह है कि अब उन मुद्दों पर खुद भारतीय जनता पार्टी भी बात करने से बचती है। और कन्हैया कुमार ने कई बार भरे मंचों से इस बात को दोहराया और कहा है कि अगर मैंने इस तरीके का कृत्य अगर कोई किया है, मैंने अगर पाकिस्तान के समर्थन में jnu में कोई अगर नारे लगाए होंगे तो मुझे जेल में डालिए, लेकिन अब तक उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होने का मतलब ये है कि दरअसल सरकार के द्वारा उनके बोलने की वजह से उनको ये सारी जो यातनाएं हैं दी जा रही थी। लेकिन अब कन्हैया कुमार पूरी तरीके से परिपक्व हो गए और सरकार की सभी नीतियों को वो बेहतर ढंग से अब समझ गए हैं।
अच्छा अबरार, सवाल एक ये भी है, 2014 के बाद लोकतंत्र खत्म हो रहा है और बहुत बड़े हद तक हम देख रहे हैं कि केवल इतिहास के पन्नों में ही हमें नजर आएगा कि लोकतंत्र का मतलब एक हुआ करता था 2014 से पहले। 2014 के बाद लोकतंत्र खत्म हो रहा, किसकी बड़ी गलती है? जनता, या फिर सरकार का जो आज मनमाना रवैया है वो?
देखिए, सरकार और जनता दोनों की मिली भगत आप कह सकते हैं, क्योंकि सरकार के द्वारा जिस तरीके से जनता को भ्रमित किया जाता है, ख़ास तरीके से अगर अनर्गल मुद्दों को लेकर के जनता को एक तरीके से बहकाया जाता है, उन मुद्दों पर जनता जो है वो किसी भी पार्टी को वोट तो कर देती, लेकिन जब उसके नताइज जो सामने निकल करके आते हैं उसके बाद जनता को भी इस बात का एहसास होता है और हो सकता है कि बीजेपी को भी आने वाले समय में सत्ता से बेदखल होना पड़े, इसकी भी संभावनाएँ लगातार है। लेकिन अभी जो स्थिति है बीजेपी की, खासतौर से जहाँ तक लोकतंत्र की बात है, तो लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं को ख़त्म करने के लिए बीजेपी लगातार प्रयास भी कर रही है और उसको कमज़ोर भी किया जा रहा है। आप देखिए कि अगर आप बात करें तो न्यायपालिका पर भी आप लोग सवाल उठाने शुरू कर दिए हैं और ये सवाल तभी उठाए जा रहे हैं जब न्यायपालिका से इस तरीके के फैसलों को आते हुए देखा गया है और कहीं ना कहीं केंद्र सरकार की जो एक दबाव की बात है वो भी देखने को मिलती है। तो ऐसे में विपक्ष के अगर आरोपों पर एक नज़र डाला जाए तो विपक्ष के आरोपों पर कहीं ना कहीं चिंतन मंथन करने की ज़रूरत है। अगर लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं को आपको बचा के रखना है, लोकतंत्र में खुले तौर पर अगर आपको जीना है, तो ये सारी व्यवस्थाएं जिस तरीके से बनाई गई थी उसी तरीके से होनी चाहिए, वरना जाहिर सी बात है कि लोकतांत्रिक जो एक मूल अधिकार जो होता है लोगों का, वो उससे लोग वंचित होते नजर आएंगे।
अच्छा अबरार, एक सवाल, आखिरी सवाल ये था, शॉर्ट में बताइएगा, विपक्ष कह रहा है लोकतंत्र खत्म हो रहा है, लेकिन जनता के चेहरे से तो कहीं नजर नहीं आ रहा। जनता तो कह रही सरकार तो अच्छा काम कर रही है, लोकतंत्र तो आज भी है और सरकार जो भी कर रही है वो जनता के लिए कर रही है, ये तो विपक्षी हैं जो जनता को बरगला रहे हैं।
देखिए, जहाँ तक विपक्ष की बात है, लगातार विपक्ष आरोप तो लगाता है, लेकिन विपक्ष को आप देखें कि 2014 के बाद से लगातार आपको कहीं भी सड़कों पर विपक्ष जो है वो भारतीय जनता पार्टी की तरफ निकलता हुआ नजर नहीं आ रहा है। महंगाई के खिलाफ, बेरोजगारी के खिलाफ किसी भी बड़े मुद्दे पर आपने विपक्ष को एक तरह आक्रामक रवैया जो होता है सरकार के खिलाफ उस तरीके से आपने नहीं देखा है। और यही वजह है कि कहीं ना कहीं विपक्ष को एक विकल्प के रूप में जो जनता देखती, वो विकल्प अब जनता को भी नहीं दिख रहा है। यही मजबूरी के कुछ लोग अनजाने में भी और सूझबूझ के साथ भी फिर से एक बार नरेंद्र मोदी की सरकार को लाना चाहते हैं।
तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि विपक्ष जो है वो तो अफवाह फैलाने का काम करता है, क्योंकि सत्ता पक्ष इस तरह की बातें करता है। अब देखना होगा कि क्या युवा नेता कन्हैया कुमार पर जल्द ही अब शिकंजा कसेगा इन सरकारी एजेंसियों का। आज के लिए इस प्रोग्राम में इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।